हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय गणित के एस ए फर्स्ट के एग्जाम को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दिया गया है। तो बच्चों आप इससे अपने एग्जाम को मैच करेंगे कि आपने कितना सही किया है और कितना गलत किया है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले सभी बच्चे यहाँ पर अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पर अपना सेक्शन लिखेंगे। क्वेश्चन है, आप सही विकल्प का चुनाव कीजिए। तीन जुलाई उन्नीस सौ चौहत्तर को संक्षिप्त रूप में इस प्रकार लिखा जाएगा। तीन सात चौहत्तर, तीन आठ पिछहत्तर, तो बच्चों ये गलत है। सात सात चौहत्तर ये भी गलत है। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट है, यदि पंकज अनुज से लंबा है और अनुज सौम्या से लंबा है तो उनमें से सबसे लंबा कौन है? तो बच्चों ये मान लो ये है सौम्या, सौम्या जो है सौम्या से लंबा है अनुज, अनुज से लंबा है पंकज, तो इनमें सबसे लंबा कौन हुआ? पंकज। यहाँ पर ऑप्शन है पंकज, अनुज, सौम्या, तो इसके फर्स्ट ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे पंकज। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी दूरी आधे किलोमीटर से अधिक नहीं है? बच्चों एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक हज़ार मीटर। आधा किलोमीटर में कितने मीटर होंगे? पाँच सौ मीटर। अब हमें बताना है कि इनमें से कौन सी दूरी जो है वो पाँच सौ मीटर से अधिक नहीं है, इट मीन्स इससे कम है। तो यहाँ पर ऑप्शन है सात सौ सत्तर मीटर, तो ये जो है पाँच सौ मीटर से अधिक है, गलत है। सतहत्तर मीटर इससे कम है, सात हज़ार सात सौ मीटर बहुत ज़्यादा है। तो बच्चों इसके सेकंड ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे, ये जो है आधे किलोमीटर से अधिक नहीं है। नेक्स्ट है, सौ रुपये बनाने के लिए बीस रुपए के कितने नोटों की ज़रूरत होती है? तो बच्चों इसके लिए हम क्या करेंगे, सौ को बीस से डिवाइड कर देंगे, बीस पंजे सौ, तो कितने नोटों की ज़रूरत होगी? सौ में से हम सौ माइनस करेंगे ज़ीरो, तो बच्चों इसके लिए बीस के पाँच नोटों की आवश्यकता होगी। तो इसके थर्ड ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है, भवन की ऊंचाई मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी इकाई उपयुक्त होगी? ऑप्शन है मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर। तो बच्चों इसका आंसर है option number first metre. Next है, सही या गलत बताइए। पुराने पुलों में मेहराब देखे जा सकते थे, तो बच्चों हाँ ये सही है। दस रुपए के दस नोटों की कुल राशि सौ रुपये है, तो बच्चों हाँ ये सही है। दस को हम दस से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, दस दही सौ, तो बच्चों ये सही है। नेक्स्ट है, सात को हम सात से डिवाइड करेंगे तो आंसर जीरो आएगा, तो ये गलत है बच्चों। यदि हम सात को सात से डिवाइड करते हैं तो आंसर हमारा एक आएगा। नेक्स्ट है, किसी भी द्रव की धारिता या आयतन मीटर में मापी जाती है, तो बच्चों ये भी गलत है। किसी की द्रव की किसी भी द्रव की धारिता या आयतन को हम लीटर में मापते हैं, तो बच्चों यहाँ पर गलत लिखेंगे। नेक्स्ट है, 400 मिलीलीटर प्लस 700 मिलीलीटर बराबर एक लीटर, तो बच्चों ये भी गलत है। हम 400 और 700 को प्लस करेंगे तो कितना आएगा, एक हज़ार सौ। इट मीन्स 400 मिलीलीटर और 700 मिलीलीटर को प्लस करेंगे तो होगा एक हज़ार एक सौ मिलीलीटर, तो ये गलत है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अनुमान लगाइए कि आप एक बार में अधिकतम कितने लीटर पानी एक बाल्टी में उठा सकते हैं। तो बच्चों इसका आंसर है आप 10 से 15 लीटर पानी की एक बाल्टी को एक बार में उठा सकते हैं। नेक्स्ट, यदि एक मधुमक्खी एक मिलीलीटर शहद पीती है तो 1000 मधुमक्खियां कितना शहद पिएंगी? तो बच्चों इसका सबसे आसान तरीका है, हम क्या करेंगे, एक मिलीलीटर मल्टीप्लाई बाय एक हज़ार, इट मीन्स एक को हम एक हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आंसर आया, एक हज़ार। इट मीन्स एक हज़ार मिलीलीटर, एक हज़ार मिलीलीटर, इट मीन्स एक लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं, एक हज़ार मिलीलीटर। तो इट मीन्स जो मधुमक्खियां हैं वो एक लीटर शहद पिएंगी। नेक्स्ट है, यदि आप एक लाख ईंटों में से एक ईंट निकाल लें तो कितनी ईंटें बची रहेंगी? तो बच्चों कितनी ईंटें बचेंगी, निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे ईंटें। नेक्स्ट है, यदि मीना की ऊंचाई 130 सेंटीमीटर और आश्रित की ऊंचाई मीना से 10 सेंटीमीटर अधिक है तो आश्रित की ऊंचाई कितनी है? तो बच्चों मीना की ऊंचाई कितनी है, 130 सेंटीमीटर। आश्रित की ऊंचाई कितनी है, 130 plus ten centimetre, it means आश्रित की ऊंचाई से 10 सेंटीमीटर अधिक। तो बच्चों इन्हें हम प्लस कर लेंगे, कितना हुआ, 140 सेंटीमीटर। तो आंसर है बच्चों 140 सेंटीमीटर आश्रित की ऊंचाई है। नेक्स्ट है, एक तेल टैंक में तेल मापने के लिए उपयुक्त इकाई क्या है? तो बच्चों आंसर है लीटर। हम तेल को लीटर से मापेंगे। अब है बच्चों चित्र आधारित प्रश्न। निम्नलिखित चित्र को ध्यान से देखिए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कितने लीटर डीजल भरा गया है? तो बच्चों कितना है, सौ लीटर। नेक्स्ट है, ग्राहक को कितना पैसा देना है? तो बच्चों कितने देने हैं, तीन हजार पाँच सौ रुपये। अब है बच्चों वर्णनात्मक प्रश्न। प्रकाश अपनी दादी के घर जा रहा है जो उसके घर से 150 किलोमीटर दूर है। वह बस से यात्रा कर रहा है। अनुमान लगाइए कि आधी यात्रा करने के बाद बस कहाँ पहुंचेगी। तो बच्चों ये है प्रकाश का घर और यहाँ पर है दादी का घर। अब बच्चों यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो है 150 किलोमीटर। घर से खेत की दूरी है 25 किलोमीटर, खेत से चर्च की दूरी है 35 किलोमीटर, चर्च से बाजार की दूरी है 15 किलोमीटर। अब बच्चों हम इसमें इस दूरी को प्लस कर लेंगे, कितना हुआ दूरी को प्लस करने पर, तो दूरी को प्लस करने पर कितना हुआ, पिछहत्तर किलोमीटर। इट मीन्स यहाँ पर जो है आधा रास्ता है बाजार पर है। तो बच्चों आधी यात्रा कहाँ पर होगी, बाजार पर। तो बस जो है आधी यात्रा करने पर बाजार पर पहुंचेगी। नेक्स्ट है, अमन की बोतल में एक लीटर पानी था। उसने उसमें से एक गिलास में 250 मिलीलीटर पानी लिया और उसे एक पौधे में डाल दिया। फिर उसने एक जग में 500 मिलीलीटर पानी लेकर चिड़िया के बर्तन में डाल दिया। बोतल में कितना पानी बचा है? तो बच्चों एक लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं, एक हज़ार। बोतल में पानी बताना है कितना बचा, तो एक हज़ार मिलीलीटर में से हम उस पानी की मात्रा को माइनस करेंगे जो उसने निकाला है, तो एक बार में 250 मिलीलीटर और दूसरी बार में 500 मिलीलीटर। अब हम इसे प्लस कर लेंगे। प्लस करने पर आंसर कितना है, 750 मिलीलीटर। तो अब हम 1000 में से 750 को माइनस कर देंगे, कितना बचा, 250 मिलीलीटर। इट मीन्स अमन की बोतल में पानी बचा 250 मिलीलीटर।
बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.